Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग LNMU part one subsidiary history का question paper का रिव्यू करने वाले हैं जो 2022 के एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला नंबर ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, हड़प्पा शहर कहाँ स्थित था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट सिंधु घाटी। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है, लोथल कहाँ स्थित था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number first Gujarat. Third question पूछा गया है, भारत में सबसे प्रारंभिक खोजा गया शहर था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number first Harappa. Next question पूछा गया है, सिंधु घाटी सभ्यता में बृहत स्नानागार पाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Mohenjodaro. Next question पूछा गया है, हड़प्पा वासी डॉट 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 प्रयोग करना नहीं जानते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, हड़प्पा स्थल के खुदाईकर्ता कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा option number first Dayaram Sahni. Next question पूछा गया है, निम्न में से सिंधु घाटी सभ्यता के किन स्थलों से बंदरगाह के अवशेष पाए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number second Lothal. Next question पूछा गया है, निम्न में से कौन सा हड़प्पा स्थल का गुजरात में स्थित नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा धौलावीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पहली बार कब हड़प्पा की सब हड़प्पा की सभ्यता खोजी गई? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड 1921 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया हड़प्पा का कालीबंगा शहर कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Rajasthan. Next question पूछा गया, निम्न वेदों में से किसमें वर्णों की उत्पत्ति का वर्णन है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number first Rigveda. Next question पूछा गया है, हिंदू धर्म का प्राचीनतम पवित्र धर्म ग्रंथ कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Veda. Next question पूछा गया है, सामवेद मुख्यतः किस विधा के लिए जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट संगीत। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से कौन से वेदों में गायत्री मंत्र समाहित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Rigveda. Next question पूछा गया, पूर्व वैदिक काल में कौन सी दो समितियां थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा समिति एवं सभा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, सत्यमेव जयते शब्द किस ग्रंथ से लिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मुंडकोपनिषद।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आयुर्वेद की उत्पत्ति है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा अथर्ववेद। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है उत्तर वैदिक काल में कौन सा देवता सबसे प्रमुख स्थान पा लिया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा प्रजापति। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया गोत्र नामक संस्था किस काल में उपस्थित हुई, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उत्तर वैदिक काल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है वैदिक साहित्य के अनुसार लोगों के द्वारा राजा को दिए जाने वाले टैक्स को कहा जाता था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बलि। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है मगध की राजधानी पहली राजधानी कहाँ स्थित थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा राजगृह। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Sarnath. Next question पूछा गया निम्नलिखित नगरों में से शुंग की राजधानी कहाँ थी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Pataliputra. Next question पूछा गया है कुषाण वंश का संस्थापक कौन था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट कुजुल कैडफिसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कौटिल्य के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी गई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अर्थशास्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है नटराज निम्न में से किस देवता से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Shiva. Next question पूछा गया है समुद्रगुप्त मौर्य के अठारह पदाधिकारियों के समूह को कहा जाता था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मंत्री परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है राजतंत्र अनुवांशिक हो गया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है इंडिका कृति है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मेगास्थनीज का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सप्तांग सिद्धांत के कितने अंग हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सात। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया धर्म महापात्र महामात्र की नियुक्ति की गई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अशोक द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कुसुमपुर की पहचान है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पटना से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया शुंग वंश का संस्थापक कौन था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Pushyamitra. Next question पूछा गया है गुप्त वंश का संस्थापक कौन था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त प्रथम।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ह्वेनसांग ने भारत का भ्रमण किया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हर्षवर्धन के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पाल वंश के संस्थापक थे, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Gopal. Next question पूछा गया है, बेसन बेसनगर स्तंभ अभिलेख का संबंध है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number first Heliodorus. Next question पूछा गया है, प्रयाग प्रशस्ति का संबंध है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Samudragupta. Next question पूछा गया है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका आंसर हो जाएगा कनिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अष्टाध्यायी के रचयिता कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Panini. Next question पूछा गया है, गौतमी पुत्र सतकर्णी निम्न में से किस वंश का था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा सातवाहन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, हर्षचरित के लेखक थे, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Banabhatta. Next question पूछा गया है, अशोक के वंश का क्या नाम था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Maurya. Next question पूछा गया है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Megasthenes. Next question पूछा गया है, सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Shiva. Next question पूछा गया है, ऋग्वैदिक लोगों के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता थे, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Indra. Next question पूछा गया है, तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ऋग्वेद में मंडलों की सही संख्या क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दस। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सिकंदर ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तीन सौ सत्ताईस ईसा पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया जीवक कौन था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चिकित्सक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया जैन धर्म के अंतिम तीर्थकार कौन थे, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Mahavir. Next question पूछा गया उत्तरी भारत का अंतिम शासक किसे कहा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Harsha. Next question पूछा गया पंचतंत्र की रचना किसने की थी, इसका आंसर हो जाएगा option number D Vishnu Sharma. Next question पूछा गया बुद्ध का जन्म हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बीस का आंसर हो जाएगा कपिल वस्तु।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सिक्कों के अध्ययन को कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मुद्रा शास्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कौटिल्य का वास्तविक नाम क्या था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Vishnugupta. Next question पूछा गया है ध्रुव देवी माता थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कुमार गुप्त की। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सेल्यूकस किस भारतीय राजा द्वारा पराजित हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Chandragupta. Next question पूछा गया समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Harisena. Next question पूछा गया किसने धर्मचक्र परिवर्तन का उपदेश दिया, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Gautam Buddha. Next question पूछा गया युद्ध की विजय से संबंधित कर था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया लोधी वंश का संस्थापक कौन था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Bahlol Lodi. Next question पूछा गया राजपथ की मर्यादा की वृद्धि के लिए बलबन ने कौन सी पद्धति को अपनाया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने किस धातु की सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कुतुब मीनार का निर्माण पूरा हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इल्तुतमिश के काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया किसने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका आंसर हो जाएगा Muhammad bin Tughlaq. Next question पूछा गया बाजार नियंत्रण नीति किस सुल्तान ने लागू किया, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Alauddin Khilji. Next question पूछा गया है गुलाम वंश का संस्थापक कौन था, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Qutubuddin Aibak. Next question पूछा गया राजतरंगिणी पुस्तक के रचयिता कौन थे, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Kalhana. Next question पूछा गया किस सुल्तान ने सर्वप्रथम विशुद्ध अरबी सिक्के भारत में चलाए, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Iltutmish. Next question पूछा गया किसने अपने विश्वासी चालीस सामंतों के एक समूह को स्थापित किया जिसे तुर्कान ए चहलगानी कहा जाता था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान किस वंश से संबंधित थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुलाम वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया तराइन का प्रथम युद्ध लड़ा गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कौन सा वंश मा मामूलुक वंश के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुलाम वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कौन सा लोधी सुल्तान ने भूमि माप के लिए गज ए सिकंदरी को लागू किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा सिकंदर लोधी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो खुसरो दरबार में रहता था। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Alauddin Khilji. Next question पूछा गया कव्वाली के पिता के रूप में कौन जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Amir Khusro. Next question पूछा गया दिल्ली सल्तनत के दौरान निम्न में से किसने दीवान ए आमिर को ही की स्थापना की? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सांकेतिक सिक्के को किस दिल्ली सुल्तान ने लागू किया? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Muhammad bin Tughlaq. Next question पूछा गया दिल्ली सल्तनत पर किस वंश ने शासन नहीं किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गौरी वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया किस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान एवं मोहम्मद गौरी लड़े? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Tarain. Next question पूछा गया दिल्ली सल्तनत में दीवान ए आरीज किस विभाग से संबंधित था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सैन्य विभाग से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया किस सुल्तान ने सर्वप्रथम दीवान ए आरीज की स्थापना की? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Alauddin Khilji. Next question पूछा गया है किसके शासनकाल के दौरान मोरक्को का यात्री इब्न बतूता ने भारत की यात्रा की? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया निम्न में से किस दिल्ली सुल्तान का राजदूत बनकर इब्न बतूता ने चीन की यात्रा की? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Muhammad bin Tughlaq. Next question पूछा गया है तहरीक ए हिंद लिखा गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अलबरूनी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया किस सुल्तान ने दाग एवं हुलिया प्रथा को लागू किया? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Alauddin Khilji. Next question पूछा गया नूह सी पर लिखा गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे अधिक समय तक शासन किया? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Tughlaq. Next question पूछा गया है निम्न में से किस शासक ने दीवान ए खैरात विभाग की स्थापना की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Firoz Shah Tughlaq. Next question पूछा गया कौन सा प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने भारत में सुदूर दक्षिण तक अपनी सत्ता फैला दी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Alauddin Khilji.
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया दिल्ली सल्तनत में किसने इक्तेदारी प्रथा की शुरुआत की? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सल्तनत काल के दौरान कौन सा विभाग अनाथों एवं विधवाओं से संबंधित था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दीवान ए खैरात। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया किस साल में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1504 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया गाजी मालिक किस वंश का संस्थापक था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Tughlaq. Next question पूछा गया गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Siddhartha. Next question पूछा गया गौतम बुद्ध की माँ का क्या नाम था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Mahamaya. Next question पूछा गया है जैन तीर्थकारों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 24। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है किस राजा के शासनकाल के दौरान श्रीलंका में बौद्ध धर्म की पहचान बनी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अशोक। और लास्ट क्वेश्चन पूछा गया है बुद्ध ने निर्वाण की प्राप्ति की, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुशीनगर में। I hope you enjoy the lesson. If you like the video do subscribe my channel and press the bell icon so that you never miss an update. Thanks for watching.